हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आपके लिए हमने जो यूपी पुलिस और दिल्ली पुलिस का जो स्पेशल बैच स्टार्ट किया है दोस्तों, उसकी एक स्पेशल क्लास लेकर आया हूं। आज की क्लास बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है और रोमांचित होने वाली है, क्योंकि ख़ास बात यह है दोस्तों, ये टॉपिक जो है बहुत ही बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। दूसरी बात यह है कि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आना ही आना है, यानी हंड्रेड परसेंट श्योर है कि इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन मिलने ही हैं। बच्चों को वैसे तो इजी इजी लगता है ये टॉपिक, बट दोस्तों इसमें क्वेश्चन की अगर थोड़ी सी लैंग्वेज बदल दी जाए तो ये बहुत भारी बन जाता है फिर। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आप प्लीज़ हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आप हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर यानी यूपी पुलिस और दिल्ली पुलिस का पूरा कंटेंट अवेलेबल हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर आपके लिए सबसे बेसिक बात क्या है कि हम बेसिक क्लास बनाते हैं स्टार्टिंग की स्टार्टिंग की इसकी तो इस चैप्टर की तो बेसिक तीन क्लास बनी। उसका मतलब ये हुआ कि बेसिक क्लास के थ्रू आप समझ सकते हो, ईजिली समझ सकते हो। बच्चा, कोई भी बच्चा जिससे पढ़ना भी ना आता हो दोस्तों, वो भी यहाँ सीख सकता है, क्योंकि बेसिक का मतलब यही होता है कि आसानी से सब कुछ सिखा दिया जाए उसे, जो भी उसकी कमी है, जो भी कमियां हैं पूरी तरह दूर कर दिया जाए और उसे सब कुछ सिखाया जाए। ठीक है दोस्तों, तो आज की ये सिक्स क्लास है। और रही दोस्तों बात, अगर आपको आज की क्लास पसंद आई तो क्लास को ज़रूर पसंद ज़रूर लाइक कीजिएगा और जितने ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ठीक है ना दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। तो हमने एक छोटा सा चार्ट बनाया है दोस्तों। इस चार्ट के थ्रू आपको बताया क्या जाता है, इस चार्ट के थ्रू ये बताया जाता है कि ये जो टॉपिक है इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर मिलना है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर, ठीक है ना। और वैसे भी ये टॉपिक ऐसा है जो रियल लाइफ में बहुत यूज होता है, इसलिए इस टॉपिक पर थोड़ा सा ध्यान रखकर काम कीजिएगा, ठीक है ना। और ये बेसिकली बात अब बताई क्यों गई आपको, ये बात बताई गई है दोस्तों उन दोस्तों के लिए जिन्होंने हाल ही में ट्वेल्थ किया है, ठीक है ना, जिन्होंने हाल ही में क्या है, ट्वेल्थ किया है, और जो बस न्यू हमारे साथ जुड़े हैं, तो जिससे जिस वजह से उन्हें कोई परेशानी ना हो, उनके उनके लिए हमने ये बात कही गई है, ठीक है ना। समझ आया अब आपको? तो इसलिए उन स्टूडेंट्स के लिए हमने ये चार्ट बनाया है जिससे उन्हें समझ आ जाए कि ये उनके सिलेबस का है और उन्हें कोई भी डाउट किसी तरह का ना रहे, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं।
तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के विचार से। आज के विचार में क्या कहा गया है यहाँ पे, कहना है मेहनत करते रहो, मेहनत में वक्त लगता है। कहना है मेहनत करते रहो, मेहनत में वक्त लगता है, लेकिन मेहनत से एक दिन वक्त ज़रूर बदलता है। दोस्तों इस बात को हमेशा याद रखनी है कि आपको मेहनत से आपका वक्त ज़रूर बदल जाएगा। दोस्तों किसी भी हालत में आप अपनी कितनी भी कोशिश कीजिए, मेहनत करनी बंद मत कीजिए, ठीक है ना। जितना भी है थोड़ा ज़्यादा है, जितना भी आज हो रहा है करते रहिए। ज़्यादा कर दोगे तो जल्दी सक्सेस हो जाओगे, कम धीरे धीरे करोगे तो ज़्यादा टाइम लोगे। बस ये है मेरी रिक्वेस्ट आपसे, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं इसी भाव और इसी विचार के साथ आज हम शुरुआत करते हैं अपनी क्लास। तो क्लास शुरू करने से पहले मैं Profit and loss के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। तो मेन बताने का ये है यहाँ पे कि यहाँ पे सिर्फ एक फॉर्मूला यूज होता है, जैसे एस पी बराबर यूज करोगे आप सी पी, यहाँ पर होगा हंड्रेड प्लस माइनस के ए अपॉन हंड्रेड। तो ये बस बेसिकली एक फार्मूला यूज किया जाता है ज़्यादातर यहाँ पे, ठीक है ना। एक फार्मूला यूज किया जाता है, इस फार्मूले के थ्रू ही सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। यहाँ पे एस पी क्या होता है, बेचने वाला, ठीक है ना, बेचने वाला मूल्य, और जो सी पी होता है आपका, सी पी होता है खरीदने वाला, खरीदने वाला मूल्य, ठीक है ना। बस ये दो बातें याद रखनी है आपको, एस पी बेचने वाला और ये रहेगा खरीदने वाला। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पर, और ये है पहला क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन में क्या, अब तक इस, इस चैप्टर के हमने साठ क्वेश्चन अलग से कर चुके हैं और बेसिक अलग से रहा दोस्तों। तीन दिन रहा लगातार चली बेसिक क्लास। अब आप देख लो तीन दिन में कितने क्वेश्चन हो चुके होंगे उसके भी। तो तकरीबन अगर मिला दी जाए बात तो यहाँ पर हम कम से कम इस टॉपिक से यहाँ पर सौ दो सौ क्वेश्चन के आसपास कर लेंगे दोस्तों। अब दो सौ क्वेश्चन, अब हर तरीके के तकरीबन क्वेश्चन बन जाएंगे। अब यहाँ से एक भी परसेंट ऐसा चांस नहीं रहेगा कि क्वेश्चन आपको किसी वजह से भी क्वेश्चन की वजह से परेशान होना पड़े, ठीक है ना। तो ये बहुत फ़ायदा होने वाला है। शुरुआत करते हैं दोस्तों। चलिए, एक दुकानदार दो सौ पच-, पाँच सौ बीस रुपये में दो वस्तु खरीदता है। एक वस्तु को वह सोलह परसेंट लाभ और दूसरी को दस परसेंट हानि पर बेचता है, ठीक है, जिससे उसे न तो कोई हा-, लाभ होता है और न ही कोई हानि होती है। तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो वैसे तो इसमें एलिगेशन आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। एलिगेशन कैसे लगा सकते हो, ध्यान दीजिए। तो एलिगेशन अगर लगाना चाह रहे हैं तो आप एलिगेशन के थ्रू पहले तो नॉर्मल देख लेते हैं, ठीक है ना। नॉर्मल के बाद जैसा एलिगेशन होगा वो अप्लाई कर देंगे। कहा क्या गया उसमें, एक पर उसे लाभ हुआ ठीक है, एक वस्तु को वह सोलह परसेंट और दूसरी को इतनी हानि पर बेचता है और उसमें कोई डिफरेंट जो नुकसान नहीं हुआ। तो ध्यान दीजिए, अगर बेसिक करना चाह रहे हैं तो बेसिक अगर आपकी ये रहेगी पाँच सौ बीस माइनस के एक्स, उस पर सपोज करो कि सोलह परसेंट का लाभ था, सोलह बटे सौ कर दिया और यहाँ पे एक्स गुना ये हो गया दस बटे सौ। तो ठीक है, सारा कैलकुलेट करने के बाद जब आप सौ से तो सौ ही कैंसिल लिया, यहाँ पर बचा पाँच, ये बचा आठ, अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों, सारा सोल्व करने के बाद ये मिलेगा आपको आठ पाँच कितना हो गया, ठीक है, पाँच सौ बीस गुना आठ, सॉरी मल्टीप्लाई है दोस्तों, ये क्या है, ये मल्टीप्लाई आठ माइनस के आठ एक्स बराबर हुआ पाँच एक्स, ठीक है ना। तो अगर ये पाँच है तो इधर आके ये ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा आठ पाँच तेरह, ठीक है ना, पाँच सौ बीस गुना आठ और ये हो गया तेरह एक्स और तेरह चौक बावन चालीस, तो एक्स बराबर कितना मिला यहाँ पर चालीस हुआ ना, तो यहाँ पर मिला एक्स बराबर कितना तीन सौ बीस, आठ चौक बत्तीस। इस पर फिर निकाल देना है आपको, कितना चाहिए था यहाँ पर। तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या है, अगर इतने की खरीदी तो विक्रय मूल्य क्या है यहाँ पर, बस आपको करना क्या है, इसका नब्बे परसेंट निकाल दीजिए, हानि जितने की हुई थी। तो देख लिया जाए तो ये कितना होगा यहाँ पर, ये बना आपका दो सौ अट्ठासी, ये आंसर रहेगा। है ऑप्शन में, ठीक है ऑप्शन में भी है दोस्तों। और चाहे तो आप एलिगेशन लगाना चाहो तो एलिगेशन अप्लाई कर सकते हो, मैं बताता हूँ दोस्तों कैसे करना आपको एलिगेशन अप्लाई। तो चलिए दोस्तों, एक वस्तु को उसने सोलह परसेंट लाभ, ये हुआ कितना एक सौ सोलह, और दूसरी को उसने दस परसेंट की हानि यानी नब्बे, ना तो पूरे सौदे में से कोई फ़ायदा हुआ, ठीक है ना। यहाँ पर भी तो देख लिया जाए तो ये कितना बना, ये बना आपका एक सौ सोलह, एक मिनट दोस्तों, यहाँ पर क्या बना एक सौ सोलह और यहाँ पर बचा नब्बे। टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा ये कितना दो सौ छः हो जाएगा दोस्तों, कितना दो सौ छः, और दो सौ छः को बोल दिया उसने कितना यहाँ पर पाँच सौ बीस, तो जितने का ये मल्टीपल रहेगा इस तरह से भी निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना, ऐसे भी आप कर सकते हो सोल्व, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया थोड़ा ध्यान से देखना होगा यहाँ पे। तो देखो क्या कहा गया है, यहाँ पे कहा गया एक व्यापारी किसी मेज को दस परसेंट हानि पर बेचता है, यदि वह उसे पचहत्तर रुपये अधिक में बेचता तो पंद्रह परसेंट का लाभ मिलता। इस मेज पर पच्चीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए कितने में बेचा जाए। जैसा कहा गया पहला सिस्टम निकालते हैं। तो सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहती है, सीपी कितना रहा, ठीक है ना। सीपी चेक कर लेते हैं। दस परसेंट हानि सीपी अगर सौ था, दस परसेंट हानि नब्बे, और फिर कितना हुआ पंद्रह परसेंट लाभ एक सौ पंद्रह, नब्बे और एक सौ पंद्रह का अगर आप डिफरेंस कर लोगे तो कितना रहेगा आपका, पाँच तो ये रहा और ये बचा दो, तो पच्चीस का लाभ हुआ। पच्चीस को क्या बोल दिया इसने, पच्चीस को बोल दिया यहाँ पे कितना बोल दिया, पच्चीस को बोल दिया कितना था ये पिछहत्तर, सॉरी कितना था ये पिछहत्तर था ये, तो तीन का मल्टीपल हुआ। तो खरीदी कितने की थी वो, वो भी तीन के मल्टीपल तीन सौ की खरीदी थी वो, कितने की, तीन सौ की। अब तीन सौ की खरीदने के बाद उस पर क्या करना आपको, पच्चीस परसेंट लाभ भी निकालना है, गुणा एक सौ पच्चीस बटे क्या कर दोगे सौ, तो कितना रहेगा दोस्तों, ये हो जाएगा तीन सौ पिछहत्तर। ये आंसर बना आपका, क्या ऑप्शन है, सी ऑप्शन रहा। तो इस तरीके से आप ये क्वेश्चन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक फेरी वाला अपने संतरे दस परसेंट लाभ पर बेचता है। यदि वह प्रत्येक संतरे का मूल्य बीस परसेंट बढ़ाता तो बीस परसेंट का लाभ होता। कर क्या रहा हो, दस परसेंट लाभ पर, यानी सीपी अगर देख लिया जाए तो सीपी तो सौ होगा आपका, दस परसेंट लाभ एक सौ दस, और बीस परसेंट लाभ अगर वो कमाता तो अंतर कितने का यहाँ पर दस, दस का इंक्रीजमेंट किया उसने और उसे बोल दिया, इसे बीस पैसे बोल दिया, कितना बोल दिया, बीस पैसे, ठीक है ना। अगर देख लिया जाए तो कितना, पॉइंट दो का मल्टीपल, पॉइंट दो का मल्टीपल है, तो ख़रीदे कितने का था, ये भी पॉइंट दो के हिसाब से है ना, पॉइंट दो के हिसाब से पॉइंट दो, तो बीस के खरीदे थे, बीस के खरीदे थे, एक सौ बीस का लाभ भी चाहिए आपको इस पर। अगर बीस के खरीदे तो बीस रुपये में कितने पैसे होंगे आपके, तो यहाँ पर निकाल दीजिए, विक्रय मूल्य चाहिए, संतरे का क्रय मूल्य व विक्रय मूल्य कितना होगा ये आपको निकालना होगा। तो यहीं से अगर देख लिया जाए तो एक मिनट दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों गलती हुई है। गलती क्या हुई यहाँ पे, गलती ये हुई कि ये ना इससे डिवाइड, ये दस का डिफरेंस है ना कि एक का, एक से डिवाइड करते तो जीरो पॉइंट दो मिलता, तो यहाँ पर मिलेगा जीरो पॉइंट जीरो दो, ठीक है ना। अगर ये जीरो पॉइंट दो का मल्टीपल तो ये भी जीरो पॉइंट जीरो दो का मल्टीपल होगा, है ना। तो जीरो पॉइंट, एक मिनट दोस्तों, कितना रहेगा ये भी जीरो पॉइंट जीरो दो का मल्टीपल, तो इसका मतलब दो रुपये, दो रुपये में दो सौ तो पैसे हुए, ठीक है। अगर दो सौ पैसे हैं, आपको दस परसेंट का लाभ भी चाहिए, तो दो सौ तो ये बने और दस परसेंट एक सौ दस गुना सौ, तो दो सौ बीस मिला। यहाँ से कितना मिला, दो सौ बीस। तो फर्स्ट ऑप्शन ठीक रहेगा। कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन ठीक है आपका। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, ध्यान दीजिए। एक दुकानदार दो कैमरे समान कीमत पर खरीदता है, एक को अट्ठारह परसेंट लाभ और दूसरे को पहले कैमरे की दस परसेंट कम कीमत पर खरीदता, तो उसे कितना प्रतिशत का लाभ मिलता। जैसा कहा गया वैसा करना है, ठीक है ना। सपोज सपोज कीजिए कि यहाँ पे सीपी कितना है आपका सौ, सीपी सौ है, तो बिक्री मूल्य कितना होता है यहाँ पर अट्ठारह परसेंट अट्ठारह परसेंट के हिसाब से एक सौ अट्ठारह। अगर वो दस परसेंट कम में ख़रीदता तो दस परसेंट का कम में ख़रीदने का मतलब हो गया इसका दस परसेंट, ठीक है ना। दस परसेंट घटा दोगे तो ये कितना रहेगा, ग्यारह पॉइंट इतना, तो अब बच जाएगा एक सौ छः पॉइंट, एक सौ छः पॉइंट कितना रहेगा ये, तकरीबन दो बच जाएगा, ठीक है ना। तो अब बताना है आपको कितना रहा कुल विक्रय मूल्य। कुल अगर देख लिया जाए तो कुल कितना हुआ यहाँ पर, कुल हो जाएगा, एक मिनट दोस्तों, दो फिर दो चार दो, ये रहा कुल विक्रय मूल्य। आप अब देख लीजिए फ़ायदा कितने का हुआ आपको, फ़ायदा हुआ कितना, सौ की एक थी, सौ की एक और थी, तो दो सौ का था फ़ायदा था, इसलिए हमें चौबीस पॉइंट दो का फ़ायदा हुआ। दो सौ पे गुना कर दोगे सौ, तो बारह पॉइंट कितना रहेगा, बारह पॉइंट एक परसेंट का लाभ रहेगा। तो ऑप्शन इसका भी ए ही ठीक है। कौन सा ऑप्शन ए ठीक है। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। एक पुस्तक विक्रेता एक पुस्तक दस परसेंट लाभ पर बेचता है, यदि उसने चार परसेंट कम में खरीदी हो तो छः रुपये ज़्यादा बेचती तो उसको अट्ठारह से ही इतने का लाभ मिलता। तो ठीक है, किया क्या उसने, सीपी सपोज करोगे, सीपी क्या है, सौ है, और सौ पे क्या किया, दस परसेंट लाभ कमाया उसने, तो एक सौ दस की बिकी वो। एक सौ दस के बाद वो करता क्या, एक सौ दस के बाद वो करता छियानवे में वो ख़रीदता और उसे चाहिए अट्ठारह सही तीन बटे चार परसेंट का लाभ, अट्ठारह सही तीन बटे चार परसेंट का लाभ है ना। तो इस पर जब निकाल लोगे तो ये रह जाएगा कितना आपका, ध्यान दीजिए, ये रह जाएगा आपका यहाँ पर ये कितना मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा आपको एक सौ चौदह, ठीक है ना। तो अगर देख लीजिए डिफरेंस कितने का है, चार का, कितने का है, चार का डिफरेंस। और अगर ये चार का डिफरेंस है, चार को बोल क्या दिया, चार को बोल दिया यहाँ पर, ध्यान दीजिए चार को बोल दिया दोस्तों यहाँ पर छः, तो एक पॉइंट पाँच का मल्टीपल हुआ है, कितना, एक पॉइंट पाँच का। अगर एक पॉइंट पाँच का तो ये भी एक पॉइंट पाँच का ही मल्टीपल होगा, तो डेढ़ सौ रुपये इसकी कीमत रहेगी। कितनी रहेगी, डेढ़ सौ। तो ऑप्शन कौन सा ठीक रहेगा, ऑप्शन सी ठीक रहेगा। कौन सा ऑप्शन ठीक रहा आपका, ऑप्शन सी ठीक रहेगा आपका, ये आपको ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन भी हुआ आपका। नेक्स्ट पर चलते हैं। ये भी इसी तरीके से करना है। सी पी सपोज सौ था, कितना था, सौ, पंद्रह परसेंट अधिक, तो पंद्रह परसेंट का मतलब एक सौ पंद्रह हुआ, कितना हुआ, एक सौ पंद्रह। अगर एक सौ पंद्रह हुआ और पाँच परसेंट अधिक खरीदा होता तो कितने का खरीदता वो, एक सौ पाँच। एक सौ पाँच पे अगर देख लिया जाए उसे कितना चाहिए था, दस परसेंट का लाभ, तो दस परसेंट का लाभ इस पर निकाल देते हैं, तो ये रह जाएगा आपका दस परसेंट। अगर देख लिया जाए तो इसका कितना दस पॉइंट पाँच ही होगा, ये मिल जाएगा एक सौ, कितना मिल जाएगा, एक सौ पंद्रह पॉइंट पाँच। तो यहाँ पर अंतर कितने का रहा, अंतर रहा जीरो पॉइंट पाँच का। और जीरो पॉइंट पाँच के लिए क्या वर्ड बोल रहा है इसने, उसके लिए बोलते हैं यहाँ पर छः। अब छः को अगर आप इससे डिवाइड करोगे तो कितने का मल्टीपल होगा, ये ध्यान दीजिए। छः को जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना आपको, आपको मिलेगा ये बारह का मल्टीपल। अगर ये बारह का तो ये भी बारह का ही रहेगा, तो ये मिल जाएगा बारह सौ रुपये इसका रेट है। बारह सौ रुपये क्या है इसका मूल्य है, आंसर रहेगा बारह सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। यदि सोहन दो बकरियों को एक ही मूल्य पर बेचकर एक पर दस परसेंट लाभ दूसरी पर दस परसेंट हानि का भुगतान करता है तो उसे बताना है तो क्या हुआ उसे। दस परसेंट लाभ था, दस परसेंट लाभ दस परसेंट हानि, दस गुना दस और बटे हुआ सौ, ये तो कैंसिल हो जाएगा, दो जीरो दो जीरो, तो माइनस एक परसेंट की हानि हुई दोस्तों। तो सी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। कौन सा, सी ऑप्शन।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी तरह का। एक आदमी ने दो मकान बेचे और प्रति एक छियानवे हज़ार रुपये में पहले मकान के बिक्री में बीस परसेंट लाभ, दूसरे में बीस परसेंट की हानि, कुल मिलाकर उसने कितने प्रतिशत लाभ या हानि हुई। तो ऐसे कर लोगे आप तकरीबन। तो बीस परसेंट का लाभ था, बीस परसेंट की हानि, बीस गुना बीस बटे कितना हुआ सौ, ये तो कैंसिल हो गया, माइनस चार परसेंट की हानि हुई दोस्तों, कितनी, चार परसेंट की हानि। तो ये रहा आंसर आपका, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट में क्या कहा है, एक व्यक्ति ने दो घड़ियाँ प्रत्येक का मूल्य इतने में बेच ले बेचता है, एक पर दस परसेंट लाभ, देश दूसरे पर, वास्तविक घाटा कितना हुआ, वास्तविक घाटा कितने प्रतिशत रहा। अगर वास्तविक घाटा आप निकालना चाह रहे हैं तो करोगे पहले की तरह ही है क्वेश्चन, दस परसेंट का लाभ, फिर उसके बाद क्या था, दस परसेंट का नुकसान, दस गुना दस बटे कितना रहा सौ, दो माइनस एक परसेंट की हानि हुई थी, एक परसेंट का घाटा हुआ था, कितना हुआ था दोस्तों, एक परसेंट का घाटा। तो ऑप्शन रहा इसका बी, बी ऑप्शन ठीक है, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन ठीक है, यहाँ तक भी ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पर। पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत कितना है, जैसा कहा गया वैसा करना है दोस्तों। पंद्रह सी पी और बारह एस पी, तो एच सी पी बटे एस पी कर दोगे तो आप यहाँ पे बारह बटे पंद्रह मिला, तो यानी बारह की खरीदी तीन की बेच, पंद्रह की बेच दी, तो फ़ायदा हुआ कितना, तीन का, कितना बारह पे गुना सौ, पच्चीस परसेंट लाभ हुआ दोस्तों से, कितना पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ। आइए आंसर रहा आपका। एक और इसी तरह का, इसमें क्या कहा गया, अट्ठारह वस्तु का क्रय मूल्य सी पी पंद्रह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है एस पी के बराबर, यहाँ पर भी सी पी बटे एस पी कर दीजिए और पंद्रह बटे अट्ठारह। किया क्या था यहाँ पे, खरीदा कितने का था, पंद्रह का, अट्ठारह का बेच दिया, तो बेनिफिट कितने का हुआ, तीन का, फायदा पंद्रह पे गुना ये हुआ पाँच, तो बीस परसेंट का लाभ हुआ दोस्तों, कितना बीस परसेंट का। अगर बीस परसेंट का लाभ है तो ये रहा ऑप्शन आपका बी। यहाँ पे यहाँ पे भी सेम ही है क्वेश्चन। तो पंद्रह का क्रय मूल्य, बीस मेज का विक्रय मूल्य, तो यहाँ पे सी पी बटे एस पी करोगे तो यहाँ पर रहेगा बीस बटे पंद्रह, यानी बीस की खरीदने के बाद पंद्रह की बेची तो नुकसान हुआ पाँच का, कितने पे बीस पे गुना कर दोगे सौ, पच्चीस परसेंट का नुकसान हुआ दोस्तों से, पच्चीस परसेंट ऑप्शन रहा ये।
ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। एक आदमी यदि 110 आम बेचने पर एक फल विक्रय तो 120 आम के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत कितना रहा? जैसा कहा गया वैसा करते हैं दोस्तों। करना क्या है आपको, 110 आम एसपी और 120 आम सीपी, तो यहाँ पर कर दीजिए एसपी बटे कितना सीपी, 120 बटे कितना हुआ 110, तो 10 का तो बेनिफिट हुआ 110 पे, गुणा कर दो कि 100, तो ग्यारह नौ निन्यानवे, ठीक है ना, नौ सही एक बटा ग्यारह परसेंट, तो इसका प्रॉफिट था ये, सी ऑप्शन ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर कहा गया एक थोक व्यापारी, एक थोक व्यापारी किसी खुदरा को बारह वस्तुएं नौ वस्तुओं के मूल्य पर बेचता है। बारह वस्तुएं क्या करता है वो नौ वस्तुओं के मूल्य पर बेचता है, ऐसा कहा गया। अब जैसा कहा वही करना होगा आपको, ठीक है ना। तो बारह वस्तुएं हैं, नौ वस्तुओं पर बेचता है, यानी बारह सी पी, एक मिनट दोस्तों क्या रहा ये, एक मिनट, यहाँ पर रहा बारह सी पी बराबर नौ एस पी, तो जाहिर सी बात सी पी बटे क्या हुआ एस पी, नौ बटे कितना हुआ बारह, तो यहाँ पे फ़ायदा हुआ कितना तीन का, नौ के अकॉर्डिंग गुणा सौ, तो तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट रहेगा लाभ। तो ठीक है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, तो यहाँ तक तो ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं। सत्रह गेंदों, सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपये में बेचने पर पाँच गेंदों का क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। जैसा कहा वैसा करना है। हानि हुई ना, तो सी पी माइनस के क्या करोगे एस पी, कितनी गेंद थी सत्रह, ठीक है, पाँच गेंद के विक्रय मूल्य के बराबर, यहाँ पर एक मिनट देख लीजिए, पाँच गेंद के क्रय मूल्य के बराबर है ना। तो यहाँ पर सी पी घटा दो तो बारह तो रहेगा सी पी, अरे सत्रह रहा एस पी, तो यहाँ पर देख लीजिए तो सी पी बटे क्या मिला एस पी, सी पी बटे एस पी कितना हुआ यहाँ पर सत्रह बटे बारह, यानी सत्रह की खरीदी थी बारह की बेची फिर वो आपने, ठीक है ना। तो क्या हुआ आपको एक गेंद का क्रय मूल्य निकालना, निकाल देंगे।
यहाँ पे क्या किया दोस्तों, उसने इसे बोल दिया कितना, सात सौ बीस, तो कितने का मल्टीपल, साठ का, तो साठ ही आंसर रहा दोस्तों। एक गेंद का कितना बैठेगा वो, साठ आंसर रहेगा, ठीक है ना। तो साठ आंसर रहा आपका, साठ आंसर है तो ऑप्शन कौन सा ठीक है, सी ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं। एक व्यापारी अपनी वस्तुओं का क्रय मूल्य, अपनी वस्तुओं पर उनका मूल्य इस प्रकार अंकित करता है कि पचास रुपये की वस्तुओं पर उसे पच्चीस परसेंट के क्रय क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। देखो दोस्तों, वैसे तो ये क्वेश्चन अगर देख लिया जाए, ये क्वेश्चन बट्टे के अकॉर्डिंग होगा, यानी डिस्काउंट का एक चैप्टर होता है जिसके अकॉर्डिंग ये होगा, पर फिर भी टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, कर देते हैं हम इसे, है ना। कहा क्या गया उसने, उसने कहा गया कि पचास वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर पच्चीस वस्तुओं के क्रय मूल्य, ठीक है। तो मतलब कि पच्चीस का जो बेनिफिट हुआ कितने पे, पचास पे, ऐसा कहा गया। गुणा क्या कर दोगे, बस सौ, तो पचास परसेंट का इसे पूरा लाभ हुआ। कितना हुआ, पचास परसेंट। तो पचास परसेंट का लाभ को क्या बोल दोगे, ऑप्शन क्या रहेगा, बी ऑप्शन आपका ठीक है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट पर चलते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे क्या कहा, सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को, सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को, एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है बेचने पर, है ना। लाभ हुआ तो लाभ क्या होगा, एस पी माइनस के सी पी और बराबर कितना होगा, बीस एस पी, कितना सौ और ये भी सौ, यहाँ कितना हुआ अस्सी एस पी और बराबर सौ सी पी, एस पी बटे कितना हो गया सी पी, तो कितना हो गया एस पी बटे सी पी, सौ बटे कितना हो गया अस्सी, एस पी बटे सी ये हो सौ बटे अस्सी। यहाँ से अगर कैंसिल कर दीजिए तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पाँच बटे चार कितना हो गया, पाँच बटे चार हुआ आपका आंसर। अब देख लिया जाए तो चार की खरीदने के बाद पाँच की बेची, एक का फ़ायदा, चार पे गुना क्या कर दोगे सौ, तो अगर ये कर दिया आपने तो पच्चीस परसेंट का लाभ मिला आपको, कितने का, पच्चीस परसेंट का लाभ। तो ये रहा आपका आंसर ए, ए आपका आंसर रहा दोस्त। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने ढाई सौ कुर्सियाँ बेची और उन पर उसे पचास कुर्सी के बिक्री मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त हुआ। तो लाभ हुआ ना दोस्तों, तो लाभ रखते हैं। लाभ कैसे रखोगे, ये रखोगे एस पी माइनस सी पी और कितना, पचास कुर्सियों के बराबर पचास एस पी। तो ये कितना था ढाई सौ ये भी कितना था ढाई सौ, तो इसे ढाई सौ को क्या लिख दोगे, दो सौ एस पी बराबर ढाई सौ सी पी। तो इसे अपॉन में रख दीजिए, एस पी बटे कितना हुआ सी पी, तो कितना होता दो सौ पचास बटे दो सौ। तो फ़ायदा कितने का हुआ दोस्तों, फ़ायदा हुआ पचास का। दो सौ की ख़रीदने के बाद ढाई सौ की बेच दी तो फ़ायदा हुआ, गुना कितना लोगे सौ, तो पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ दोस्तों। कितने का इसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ, तो ऑप्शन ये रहेगा बी, ठीक है ना, ऑप्शन इसका बी रहा। नेक्स्ट चलते हैं, ऐसे ही एक और क्वेश्चन क्वेश्चन है, सौ संतरे बेचकर एक विक्रेता को बीस संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। यहाँ पे भी वही है, क्या हुआ है लाभ, तो लाभ हुआ ना एस पी माइनस के सी पी क्या होता था लाभ, और क्या के बराबर बीस एस पी के बराबर। और यहाँ पे अगर देख ले जाए तो कितने थे सौ, ये सौ, ये कितना हो गया अस्सी एस पी, और ये हो गया सौ सी पी। तो एस पी बटे सी पी की अगर बात की जाए यहाँ पे सौ बटे अस्सी, तो जाहिर सी बात है अस्सी की खरीदने के बाद सौ की बेच दी, तो फ़ायदा हुआ आपको कितने का, बीस का अस्सी पे गुणा क्या कर दोगे सौ परसेंटेज निकालने का तरीका है, तो पच्चीस परसेंट का लाभ रहा। यहाँ पर भी पच्चीस का लाभ है, ऑप्शन बी ठीक है। अब नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। किसी वस्तु को इक्कीस रुपये में बेचने पर एक आदमी को क्रय मूल्य के बराबर हानि हुई। तो क्रय, ये स्पेशल केस है दोस्तों, जैसे मैंने बताया था हानि हुई तो हानि का अब आपको करना क्या, ध्यान दीजिए बस वो जो मैंने बताया था इक्कीस है, इक्कीस के ऐसे टुकड़े करने। पहली तो बात यह है, हानि अगर लाभ होता तो घट के बचना चाहिए था दस, और हानि है तो गुना होने के बाद बचना कितना चाहिए, सॉरी जोड़ के उसके फैक्टर जोड़ने के बाद सात और तीन दस होना चाहिए, टोटल दस हुआ ना। तो बस या तो छोटी पे मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब उस टाइम आप वो सोच रहे थे, मैंने बताया था कि दोनों में से कोई भी आंसर होगा उनके सामने जीरो लगा दें, तो कौन सा आंसर रहेगा आप कन्फ्यूज थे। इस तरह मिलेगा दोस्तों आंसर। देखो यहाँ पे ये बनाया गया आंसर है, ये तीस भी सही रहेगा और आपका सत्तर भी ठीक रहेगा। आप कर सकते हो जिस भी तरीके से आपको ठीक लगे। तो ये स्पेशल केस था दोस्तों, इसे याद रखना आपको अच्छी तरीके से। एक दर्जन बॉल पेन बेचने पर एक दुकानदार को चार बॉल पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ। ये तो लाभ वाला ही क्वेश्चन है। एस पी माइनस के सी पी और ये हुआ चार एस पी, कितने थे बारह, एक दर्जन में बारह होते हैं ना, तो एस पी इधर घटा दोगे तो आठ एस पी और बराबर कितना रहा बारह सी पी। तो यहाँ पे एस पी बटे सी पी आपने किया तो ये बोला बारह बटे आठ।
तो आठ की खरीदने के बाद अब बारह की बेच दी तो चार का लाभ हुआ कितना, आठ पे गुणा सौ, तो पचास परसेंट का लाभ हुआ दोस्तों। कितने का हुआ, ऑप्शन ए ठीक है। यहाँ पर रहा, देखिए काट दीजिए तो दो हुआ, दो से काट दोगे तो पचास, इस तरह से ये आंसर मिल ले दोस्तों, पचास परसेंट का लाभ रहा, ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। दो मेजों का क्रय मूल्य समान है, पहली मेज पर बीस परसेंट लाभ पर बेचा और दूसरी को, दूसरी मेज को पहली मेज से तीन सौ पैंतीस रुपये अधिक पर बेचा जाता है। यदि इन दोनों मेजों को बेचने के बाद कुल चौबीस परसेंट का लाभ होता है, कुल टोटल चौबीस परसेंट का एलिगेशन लगाना चाहो तो दोस्तों लगा सकते हो, पर थोड़ी सी मेहनत करनी होगी फिर आपको, ठीक है ना। तो बताना क्या है, पहली मेज का क्रय मूल्य कितना था, तो ये अच्छे से याद रखना, अगर एलिगेशन लगाना तो तैयार होना पड़ेगा अच्छे से, एलिगेशन लग सकता है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे जैसा कहा गया वैसा करना होगा, ठीक है ना। सपोज पहली मेज का क्रय मूल्य कितना था एक्स, और इस पर हमें हुआ बीस परसेंट का लाभ, कितना था मूल्य एक्स, और बीस परसेंट के लाभ के बाद कितना हुआ इतना, ठीक है। अब दो थी मेज, दोनों का मूल्य लिया, इसमें और उसमें डिफरेंस हुआ थोड़ा सा, कितना हुआ देखो, पहली की अगर एक पॉइंट दो था, दूसरी का कितना होगा एक पॉइंट दो, सॉरी पॉइंट दो एक्स प्लस इतने का अंतर था ना उनके रेट में, तो दो एक्स घटा दोगे आप। अब दो एक्स परसेंटेज ऐसे ही तो निकालते थे, दो एक्स बटे में रख दो, मल्टीप्लाई किया सौ करते थे, और बराबर में कितने का था चौबीस का, है ना, चौबीस रख दिया बराबर में। सारा कैलकुलेट करने के बाद जब आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको पॉइंट दो और पॉइंट दो, ये दो पॉइंट चार बना एक्स, और दो आपको घटाना भी था यहाँ पे, तो एक मिनट रुक जाइए। तो यहाँ पर ऑलरेडी पहले लिख लेते पॉइंट चार एक्स, है ना, पॉइंट चार एक्स, और यहाँ पे मिला कितना तीन सौ पैंतीस बटे कितना है दो एक्स, और बराबर में कितना रहा आपका चौबीस बटे सौ, कितना बचा चौबीस बटे सौ, ठीक है। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसकी मल्टीप्लाई सोल्व करने के बाद जैसे आप सोल्व करोगे तो x इक्वल टू आपको मिल जाएगा बयालीस सौ, कितना मिल जाएगा बयालीस सौ रुपये। तो आंसर कौन सा रहा, आंसर रहा आपका ये ठीक है, ठीक है ना। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं इस क्वेश्चन को।
नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर नेक्स्ट पे क्या देखना है, एक कपड़ा व्यापारी 48 मीटर कपड़ा बेचने पर 12 कपड़े के क्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त करता है। तो किया क्या है उसने, 48 मीटर कपड़ा बेचने के बाद लाभ हुआ, तो हो गया आपका लाभ कितने, 12 सीपी के बराबर। ये भी बारह, सॉरी 48 मीटर था ये, तो कितना था ये 48, और यहाँ पे भी कितना था 48 सीपी के बराबर था। तो इसे इधर जोड़ दोगे 48 एसपी और बराबर इतना कितना हुआ इधर 60 सीपी। तो एसपी बटे सीपी साठ बटे अड़तालीस, तो कितने का बेनिफिट है, बारह अड़तालीस की खरीद के साठ का, साठ पर बिकी तो बारह का फ़ायदा है अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस गुना सौ, तो पच्चीस परसेंट हुआ ये दोस्तों, पच्चीस परसेंट। तो ऑप्शन रहा कौन सा, ए ऑप्शन ठीक है। तो ए ऑप्शन पे पच्चीस परसेंट का लाभ होना था आपको और वो मिला। नेक्स्ट पर चलते हैं। हरी ने दो साइकिलों में से प्रत्येक को नौ सौ अस्सी रुपये में बेचकर दस परसेंट हानि तथा दस दूसरी पर इतना, कुल क्रय मूल्य कितना था। तो जैसा कहा गया उसके अकॉर्डिंग काम करना होगा, ठीक है ना, थोड़ा सा बस ध्यान रखना होगा। प्रत्येक को इतना में बेचा, देखिए क्या क्या, अगर दस परसेंट था पहला, दस परसेंट लाभ, दस परसेंट लाभ का मतलब कितना होगा, प्लस वन एक बटा दस, यानी दस पर दस ग्यारह की बेची थी वो, तो ग्यारह की अगर बेच दी तो ग्यारह की बेचने के बाद उसे बोल दिया था ग्यारह को उसने पहली दफ़ा नौ सौ अस्सी, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह आठ अट्ठासी, एक सौ अस्सी का मल्टीपल था। तो यहाँ पर अगर ये एक सौ अस्सी का मल्टीपल था, ये तो बेचने वाला हुआ, तो ख़रीदने वाला कितना था, ख़रीदने वाला था ये भी एक सौ अस्सी के हिसाब से अट्ठारह सौ की एक साइकिल पहले ख़रीदी थी। इसी तरीके से दस परसेंट का इस बार है नुकसान, दस परसेंट का नुकसान है तो दस परसेंट के नुकसान को बोल क्या दोगे आप, दस परसेंट के नुकसान को बोल दोगे माइनस एक बटा दस, माइनस एक बटा दस का नौ की बेची वो फिर आपने, यानी दस की खरीदे, दस का एक परसेंट, दस परसेंट कितना होगा एक, इसे बोल दिया कितना उसने, कितना बोल दिया इसे, इसे बोल दिया उसने नौ सौ अस्सी, और नौ दूनी अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, तो इतने का मल्टीपल रहा। इसी हिसाब से ये भी इतने का ही मल्टीपल रहा। देखो ये तो था पहला एसपी, एक मिनट, ये क्या था, पहला एसपी, ये था पहला सीपी, ये फिर एसपी था दूसरा, क्योंकि सेम कहा था तो सेम है। ये एसपी टू, ये सीपी वन, यहाँ पे ये एस पी वन था दोस्तों, क्या था ये वन, तो ये भी दो सौ बीस का मल्टीपल रहा तो बाईस सौ रुपये की, दोनों का टोटल करोगे तो चार हज़ार मिल जाएगा, यानी एक तो अट्ठारह सौ है और एक कितना है बाईस सौ, तो टोटल मिल जाएगा आपका चार हज़ार। तो ऑप्शन आपका है कौन सा, बी ऑप्शन ठीक है। क्या रहेगा आपका आंसर, बी ऑप्शन, ठीक है ना। तो एक है, एक साइकिल को क्रम से तीन व्यापारी एक दूसरे से खरीदते हैं। पहले व्यापारी, दो व्यापारी पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त करते, तीसरे इतना चुकाता है। ज्ञात कीजिए कि पहले व्यापारी ने कितने रुपए में साइकिल के दिए थे। तो पहले व्यापारी के लिए देखते हैं किया क्या गया, ध्यान दीजिए। देखिए मान लिया सपोज एक्स था, उसका मूल्य एक सौ पच्चीस का लाभ लिया बटे सौ, फिर एक सौ पच्चीस का अगले बंदे ने बटे सौ, तो अब लास्ट में बचा सात सौ पचास वाला बंदा। तो काटना चाहो तो पाँच है, यहाँ कितना है चार, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर कितना है चार, तो पच्चीस हुआ, पच्चीस दिया पचहत्तर, तीस, सोलह तिया अड़तालीस, तो चार सौ अस्सी रहा आपका आंसर। कितना, चार सौ अस्सी, ये रहा बी आपका ऑप्शन, ठीक है ना। चार, अब आपको कोई समस्या नहीं होगी यहाँ पर, ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। एक मशीन निर्माता अपनी मशीन को बीस परसेंट लाभ पर लाभ पर थोक व्यापारी को बेचता है। थोक व्यापारी ने इस मशीन को पच्चीस परसेंट लाभ पर बेच देता है। वह दुकानदार बारह परसेंट लाभ पर मशीन को किसी ग्राहक को इतने में बेच देता है। तो मशीन निर्माता का क्रय मूल्य क्या था, स्टार्टिंग में मशीन कितने की थी, उसी तरीके से करना जैसा आपको कहा गया, ठीक है ना। तो कैसे करोगे आप, ध्यान दीजिए। पहले बंदे ने एक्स की थी तो एक सौ बीस का लाभ हुआ बटे सौ, दूसरे ने क्या किया एक सौ पाँच, पाँच का लाभ हुआ बटे सौ, दूसरे ने फिर एक सौ बीस यानी एक सौ बारह गुना सौ और बराबर मिला एक सौ इकतालीस पॉइंट एक सौ इकतालीस पॉइंट एक दो इतना मिला। तो सारा कैलकुलेट करना होगा। अब आपको कैलकुलेट कैसे करोगे, यहाँ पर क्या मिला one four one point one two into सौ गुना सौ, फिर सौ लिख दोगे और बटे में बचा आपका कितना है एक सौ बीस, एक सौ पाँच और ये फिर बचा कितना एक सौ बारह। अगर ऐसा मिला तो सारी वैल्यू कैलकुलेट करनी होगी। सारी वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आपको तकरीबन जब सब कैलकुलेट कर दोगे तो दोस्तों सौ बचेगा ओनली आपके पास। कितना बचेगा ओनली सौ। तो सारी वैल्यू इस वैल्यू से ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, सौ रुपये बचे आपके पास।
तो आंसर क्या रहा, बी ऑप्शन ठीक है। कौन सा है, बी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। एक और क्वेश्चन है दोस्त, देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन में क्या कहा गया। ए किसी सामान को बी को पंद्रह परसेंट लाभ पर, बी उसे बीस परसेंट लाभ पर बेचता, सी उसे छः सौ नब्बे में खरीदा। ए ने कितना क्रय मूल्य कितना था? कोई बात नहीं दोस्तों, अब कर लेते ए। तो ए ने किया एक सौ पंद्रह परसेंट का लाभ, फिर बी ने एक सौ बीस का, और टोटल सी की बारी आई तो छः सौ नब्बे रुपये उसने दिए। तो अब यहाँ पर करना क्या है, ए की वैल्यू अगर आपको निकालनी तो कैलकुलेट करना होगा बस थोड़ा सा, सौ गुना सौ, और इसे आप कर भी सकते हो, ठीक है ना। इस पर मैं समय व्यर्थ करना उचित नहीं समझता जब आप उसे कर सकते हो। तो कैलकुलेट करना कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगी इस तरह से, ठीक है ना। तीन सौ और काटना तो तीन चौक बारह, तो यहाँ से कितना मिल जाएगा, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ जीरो। तो अब सारा कैलकुलेट करने के बाद आपको मिलेगा कितना, कितना मिलेगा दोस्तों, ये इससे से जब काट दोगे तो ये पंद्रह मिल जाएगा, यानी पाँच सौ मिल जाएगा दोस्तों। कितना मिल जाएगा ये, पाँच सौ। तो ऑप्शन रहेगा आपका ये पाँच सौ रहेगा आपका आंसर, ठीक है ना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। अरुण ने एक सौ बीस रुपये में एक किलोग्राम सेब खरीदता है। पच्चीस बीस पच्चीस परसेंट के लाभ पर उसने स्वाति को बेच दिया था। स्वाति ने उन्हें दिव्या को बेच दिया और फिर दस परसेंट के लाभ के साथ एक सौ अट्ठानवे में बेच दिया। स्वाति ने कितने लाभ अर्जित किया? ठीक है, कोई बात नहीं, करते हैं दोस्तों। यहाँ पे किया क्या गया, जैसा कहा गया वैसा करते हैं। क्रय मूल्य कितना था, सपोज करो कि सी पी एक सौ बीस ही था। अगर एक सौ बीस था तो इसका एक सौ पच्चीस निकालना होगा आपको। कितना मिला जब एक सौ पच्चीस निकाल दोगे तो एक तो ये रहा रेट, दूसरी बात उसने एक बंदे ने और है कितने का किया उसका कोई पता नहीं, तो एक्स लिख लो, एक्स बटे सौ है ना। तो यहाँ पे एक सौ दस, फिर एक सौ दस बटे सौ, और टोटल ये एक्स था दोस्तों, यहाँ एक्स था ना, फिर बराबर में कितना वन नाइन एट ये मिला दोस्तों। तो कैलकुलेट कर दीजिए बस, आपको करना क्या है, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर चार है, सारी कैलकुलेशन करनी है बस। अब आपको एक जीरो से ये जीरो भी कैंसिल हुई। यहाँ पर करना क्या है, एक सौ अट्ठानवे गुणा चार हज़ार और बटे कितना रहा, एक सौ बीस गुणा कितना पाँच, ठीक है, एक सौ बीस गुणा पाँच, और यहाँ पे कितना बचा ग्यारह, ग्यारह से इसे काट दोगे, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ठीक है, और ये होगा कितना छत्तीस बारह छः दूनी, ठीक है, और ये हुआ आठ पंचालीस पचास, तो कितना रहा यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना बस आपको, कुछ शायद में भी छूट तो नहीं गया हमारे से, तो जितना भी रहा खैर यहाँ पर आपका आंसर क्या रहने वाला है, यहाँ पे कैलकुलेट कर दोगे तो ये मिलने वाला है आपको टोटल आठ पंचालीस, ठीक है ना। एक जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच सौ, तो डेढ़ सौ मिला दोस्तों। यहाँ पे थोड़ी सी कहीं कैलकुलेशन में दिक्कत हुई दोस्तों, दोबारा करना होगा दोस्तों सारा ये, क्योंकि कैलकुलेट में आंसर होने का मतलब है हमारे पास मिला कितना, डेढ़ सौ। डेढ़ सौ में पचास परसेंट एक्स्ट्रा डला तो पचास लाभ होना चाहिए था, बट ऑप्शन नहीं है, तो इसलिए दोबारा करते हैं, एक बार फिर ट्राई करते हैं, कोई बात नहीं। तो कैसे करना है आपको ध्यान दीजिए। देखो 120 था, 120 125 गुणा सौ, ध्यान से रखना इस बार दोस्तों, बस लो इस बार पहले ही लिख देते हैं हम यहाँ पे। ये हो गया पहले बंदे ने, अगले बंदे ने कमाए जितने भी 110 कमाए इसके बाद, और बटे सौ और बराबर बेच दिया अब उसने बंदे ने एक सौ अट्ठानवे का, ठीक है ना। अगर देख लिया जाए तो ये पाँच हुआ, ये हुआ चार, ये पाँच है, ये चार, चार से काट दोगे तो चार दिया बारह, तीस मिला, एक जीरो ये थी, एक जीरो ये, तो दो जीरो कैंसिल। यहाँ पर बचा कितना, यहाँ पर बचा पंद्रह, ग्यारह से काट दीजिए, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह आठ अठासी, तो यहाँ पर काट दोगे तो तीन पाँच पंद्रह, तीन छंग अट्ठारह, सॉरी अच्छा तीन छंग अट्ठारह और पाँच है तो पाँच से सभी काट दीजिए, कितना रहा यहाँ पे बीस, तो छः एक सौ बीस, ठीक आ गया दोस्तों। इस बार इस बार आया सौ प्लस एक सौ बीस, तो इसे घटा दोगे तो एक्स बराबर कितना मतलब बीस परसेंट। हाँ ये ऑप्शन में है दोस्तों, पता नहीं कैसे कैलकुलेशन में कुछ मिस था थोड़ा सा, जिसकी वजह से थोड़ी आंसर में दिक्कत आई है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ए किसी घोड़े को बी को दस परसेंट हानि पर, बी सी को बीस परसेंट हानि पर सी ने इतने में ख़रीदा तो ए ने कितने में ख़रीदा था। कोई बात नहीं है दोस्तों, ए का रेट एज it is, इसे दस परसेंट हानि नब्बे बटे सौ, इसे बीस परसेंट हानि अस्सी बटे सौ, और बराबर कितना हुआ यहाँ पे इतना, दो जीरो थी तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस होता है, ये तो मिला दो यानी बीस, इसकी गुणा कर दो तो सी पी सॉरी ए की ए की वैल्यू क्या रही है आपकी दो हज़ार। तो ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन है ए ठीक, ऑप्शन कौन सा ठीक है, ए ठीक है दोस्तों।
यहाँ पे एक और है, एक निर्माता किसी मशीन को 20% लाभ पर थोक के साथ बेचता है, थोक विक्रेता 10% लाभ पर, खुदरा विक्रेता 15% लाभ पर, ग्राहक भी इतने में खरीदता है। तो करना बस यही है आपको, जैसा करा कहा गया वैसा कर लेते हैं ना। तो ध्यान दीजिए बस, आपको हम मान लिया कि सपोज निर्माता था कोई एक्स, एक सौ बीस बटे कितना रहा सौ, एक सौ दस बटे कितना रहा सौ, एक सौ पंद्रह बटे फिर रहा कितना सौ, और यहाँ पर मिला चार सौ पचपन पॉइंट चालीस, ठीक है, चार सौ पचपन पॉइंट चालीस। तो अगर ऐसा है तो प्रॉब्लम तो कुछ नहीं है अभी, एक जीरो से जीरो, इस जीरो से ये वाली जीरो, सारा कैलकुलेट करना होगा अब आपको, है ना। तो ठीक है, कर दोगे तो कह लो एक्स की वैल्यू क्या मिल जाएगी, चार सौ पचपन पॉइंट चार है यहाँ पे, और गुना क्या है सौ, फिर गुना सौ है, और बटे में क्या बचा आपका, ये बारह गुना ग्यारह गुना एक सौ पंद्रह, ठीक है ना, बारह गुना ग्यारह एक सौ पंद्रह। तो यहाँ पर आंसर मिलेगा आपको, सारा कैलकुलेट करने के बाद कितना मिल जाएगा, तीन सौ मिल जाएगा दोस्तों। ये जब सारा कैलकुलेट कर दो तो ऑप्शन रहा आपका ए ऑप्शन ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट पर। तो ये कुछ क्वेश्चन थे दोस्तों, जिस क्वेश्चन के माध्यम से हमने समझा कि किस किस तरह के क्वेश्चन, कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। और रही बात दोस्तों, अगर करंट अफेयर्स की वजह से आप परेशान हैं तो इस, इस परेशानी से बिल्कुल भूल जाइए, क्योंकि हमारे चैनल पर अगर आप जुड़े हो तो ये भी बेनिफिट बहुत बड़ा होने वाला है कि हमारे चैनल पर दो भाषाओं में, यानी कि हिंदी और इंग्लिश में current affair per day available करा, करा दी जाती है। ये मिल जाएगा आपको फोर ए एम पर, ठीक है, और ये मिल जाएगी आपके फाइव ए एम पर। तो फोर ए एम पर मिलती है, ये मिलती है फाइव ए एम पर। तो करंट अफेयर्स की समस्या ख़त्म। नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। तो अगर दोस्तों आज की क्लास पसंद आई आपको तो क्लास यानी जो वीडियो है इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है दोस्तों। और जितना ज़्यादा हो सके इसे अपने फ्रेंड के साथ शेयर किया करो, क्योंकि हम चाहते हैं जितना आप हमें यानी जितना आप हमारे लिए काम करोगे दोस्तों, इतना हम मोटिवेट होंगे आपसे, ज़्यादा मोटिवेट होंगे तो ज़्यादा अच्छा काम होगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किया जाए और फैलाया जाए। ये बहुत ज़रूरी भी है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फ़ी ट्यूशन या कोचिंग की फ़ीस पे अदा करने में असमर्थ हैं। तो लेकिन हमारे चैनल पर दोस्तों सभी पूरा कोर्स फ्री अवेलेबल करा दिया गया है। तो इससे होगा क्या दोस्तों, इससे हमारा मानना था कि कुछ स्टूडेंट जो हैं ऐसे जो फीस अदा नहीं कर सकते या असमर्थ हैं तो वो भी इस क्लास के साथ जुड़ सकें, ठीक है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने अपने फ्रेंड्स को बताइए इस बारे में, ठीक है ना दोस्तों। इसी के साथ मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए, ठीक है। Thanks for watching.